कुरुक्षेत्र को जहां एक तरफ धर्मनगरी के नाम से जाना जाता है, जहां से महाभारत में युद्ध का प्रारंभ हुआ था, वहां पर आज हम आपको एक चमत्कार की कहानी बताएंगे। कुरुक्षेत्र के दक्षिण मुखी मंदिर में सैकड़ों सालों से हनुमान जी की जिस मूर्ति की पूजा हो रही थी, उस प्रतिमा में केवल हनुमान जी का मुख और धड़ ही था। बीते 25 अप्रैल को प्रतिमा खुद ही खिसक गई और प्रतिमा के ठीक नीचे से बजरंगबली की पूरी मूर्ति निकल आई। श्रद्धालु और मंदिर प्रबंधक इसे किसी चमत्कार से कम नहीं मानते। उनका दावा है कि यहाँ पहले से जो मूर्ति थी वह खिसक गई और हनुमान जी का नया रूप प्रकट हुआ, जिस पर सिंदूर बिखरते हुए देखा गया, जिसको देखकर मंदिर में मौजूद लोग चौंक गए और जैसे ही उन्होंने इस चमत्कार के बारे में लोगों को बताया तो वहां पर हनुमान जी के दर्शन करने के लिए दूर-दूर से मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी। आगे की जानकारी हम मंदिर में साक्षात पंडित हिमांशु जी से जानेंगे।
नमस्कार। श्री रामाय नमः। ओम श्री हनुमते नमः। श्री दक्षिणमुखी प्राचीन हनुमान मंदिर सिद्धपीठ उत्तरी तट ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र हरियाणा से मैं डॉक्टर हिमांशु शर्मा। जैसा कि आप सब जानते हैं, यहाँ हनुमान जी का स्वतः प्रकट स्वरूप विराजमान है। आज मैं आपको उस विषय में कुछ जानकारी देना चाह रहा हूं। 25 अप्रैल 2008 दिन शुक्रवार साय लगभग पौने पांच, पांच बजे का समय रहा होगा, जब शताधिक वर्षों से पूजित हनुमान जी का जो स्वरूप था वह दो भागों में विखंडित होकर जमीन पर आ गया। प्राचीन स्वरूप खंडित हो चुका था। हमारी आंखों से अश्रुधारा बह रही थी कि भगवान अपने स्वरूप को छोड़कर चले गए। किंतु जैसे ही जहां पे प्रभु का स्वरूप था, हमने उस शिला यानी कि उस दीवार को जब साफ किया तो वहां पर हनुमान जी का स्वतः प्रकट पूर्ण स्वरूप उभर कर सामने आ गया।
पहले जो प्राचीन स्वरूप था उसमें सिर्फ हनुमान जी के धड़ तक का हिस्सा था, लेकिन जो स्वतः प्रकट हनुमान जी आए वह पूर्ण रूप में आए। इस स्वरूप में उनके दाएं पैर के नीचे उन्होंने कालनेमी राक्षस को दबा रखा है। बाएं हाथ में उन्होंने गदा पकड़ रखी है। गदा पकड़ने की जो मुद्रा है वो इस तरह से है, यानी कि अंगूठे के और उंगली के बीच में उन्होंने गदा को पकड़ रखा है। जैसे ही वो पांव के नीचे कालनेमी राक्षस है उसके ऊपर प्रहार हो रहा हो। दाएं हाथ से भगवान भक्तों को आशीर्वाद दे रहे हैं। हनुमान जी के इस स्वरूप के दर्शन के लिए जैसे ही लोगों को पता चला, यहाँ पे श्रद्धालुओं का तांता लग गया। लगभग रात को पौने बारह, बारह बजे भगवान को विश्राम कराया गया, जबकि आठ बजे, साढ़े आठ बजे प्रतिदिन भगवान को विश्राम करा दिया जाता है। जो हनुमान जी का प्राचीन स्वरूप था जिसका विग्रह हुआ, उसकी इकतालीस दिन तक पूजा हुई। उसके पश्चात गंगा दशहरे पर उसका जो विसर्जन है वह हरिद्वार में मां गंगा पे कर दिया गया। किंतु वहां भी एक चमत्कार हुआ। जैसे ही उस स्वरूप को हम गंगा में विसर्जन के लिए डालने लगे तो हनुमान जी ने रामनवमी ओढ़ रखी थी। जिस पालकी में वो थे वो पालकी हमारे हाथ में रह गई और प्रभु खुद गंगा में विलीन हो गए। बड़ा ही मनोरम दृश्य था। वैसे तो भगवान भाव के भूखे हैं। यहाँ प्रतिदिन प्रातःकाल साधु महात्माओं, गरीब असहाय लोगों के लिए प्रतिदिन चाय, खिचड़ी, हलवा, काले चने और अन्य व्यंजनों का वितरण किया जाता है। दोपहर को भगवान को भंडारे का भोग लगाया जाता है, जिसमें श्रद्धालु अपनी इच्छा से जो भी प्रसाद बनवाना चाहते हैं वो बन जाता है। कई श्रद्धालु कढ़ी चावल, पूरी सब्जी और हलवा बनवाते हैं और कई श्रद्धालु ऐसे हैं खीर, मालपूड़े, आलू छोले, जो जिसकी श्रद्धा होती है वो उस ढंग से भगवान को अपने भाव अर्पित करता है।
मंगलवार, प्रत्येक मंगलवार को साईं मंदिर परिसर में निशुल्क चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जाता है, जिसमें गरीब असहाय लोगों को दवाइयां परीक्षण के बाद मुफ्त में वितरित की जाती हैं। हजारों लाखों की संख्या में मंगलवार को श्रद्धालु प्रभु के दर्शन करते हैं। 25 अप्रैल 2008 को जब प्रभु का पूरा प्राचीन स्वरूप का विखंडन हुआ और प्रभु ने नया रूप धारण किया, उसके पश्चात सैकड़ों की संख्या में श्रद्धालुओं ने प्रभु के दर्शन किए और भंडारे का भी यहाँ पर लगातार कई दिन आयोजन किया गया। कुरुक्षेत्र के पवित्र ब्रह्म सरोवर के पावन तट पर, उत्तरी तट पर यह श्री दक्षिणमुखी प्राचीन हनुमान मंदिर स्थित है, जो प्रातः सुबह साढ़े चार बजे से दोपहर को साढ़े बारह बजे तक श्रद्धालुओं के दर्शन के लिए खुला रहता है। उसके बाद सायं साढ़े तीन से लेकर साढ़े आठ बजे तक, मंगलवार को दस बजे तक का समय रहता है। और कलयुग में साक्षात हनुमान जी देव हैं। अपने आराध्य देव को दर्शन करके उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। बड़ी ही दुर्लभ तरह की मूर्ति यहाँ विराजमान है, जो आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। मैं डॉक्टर हिमांशु शर्मा, मुख्य पुजारी श्री दक्षिणमुखी प्राचीन हनुमान मंदिर, सिद्धपीठ, उत्तरी तट, ब्रह्म सरोवर, कुरुक्षेत्र, हरियाणा। जय श्री राम।
इस प्रतिमा में बजरंगबली राक्षस को रोनते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं कुरुक्षेत्र के लोगों का मानना है कि उनके ऊपर कोई भारी आपदा आने वाली थी, जो भगवान के इस पुनर्रूप के प्रकट होने पर टल गई है। ऐसे ही कुछ अहम खबरों को जानने के लिए बने रहिए Arth Parkash TV पर। मैं अवनी चौधरी।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।